नमस्कार, Haryana News में स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ केशव कुमार। शुरुआत करेंगे इस बड़े बुलेटिन की, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की। तो बड़ी खबर आपको बताएं, सीएम manohar lal बजट अपना पेश कर चुके हैं। 1,77,255 करोड़ रुपए का यह बजट है जो कि पेश किया गया है। बजट में 61,057 करोड़ रुपए का पूंजीगत व्यय रखने की बात कही गई है और 1,16,198 करोड़ रुपए का राजस्व खर्चा इसमें शामिल किया गया है। कोरोना के बाद अर्थव्यवस्था को गति देने वाला बजट भी इसे करार दिया गया है। अगले 25 सालों के विकास की दिशा यह बजट तय करेगा, मुख्यमंत्री ने यह बात कही है। देश की अर्थव्यवस्था में हरियाणा का 3.4% का योगदान है, ये बात कही। और 2021-22 में जीएसडीपी बढ़कर 5,88,771 करोड़ तक जा पहुंची। इसकी उपलब्धि भी मुख्यमंत्री manohar lal ने अपने इस बजट भाषण में गिनवाई है। इस बजट की मुख्य और प्रमुख बड़ी बातें क्या हैं, इस पर भी एक बार नजर डालते हैं, आपको बताते हैं। देखिए आप, 1,77,255 करोड़ रुपए का यह बजट है जो कि पेश किया गया है। बजट सत्र 2022-23 में 15.6% की बढ़ोतरी की गई है। पिछले साल 1,53,384 करोड़ का बजट था, जो कि उससे पिछली बार से 13% ज्यादा था। इस बार 15 से ज्यादा प्रतिशत इसे ज्यादा रखा गया है। 5,569 गांवों में 24 घंटे बिजली देने की उपलब्धि मुख्यमंत्री ने गिनवाई। राज्य की विकास योजनाओं के लिए 1,14,444 करोड़ रुपए आवंटित किए गए इस बजट के तहत। सीएम ने सुषमा स्वराज पुरस्कार की घोषणा भी की है, जिसमें महिला लाभार्थियों को 5 लाख रुपए नकद राशि देने का प्रावधान है। जो महिला खिलाड़ी हैं उन्हें 5 लाख रुपए का इनाम इसके तहत दिया जाएगा। एमएसपी पर 14 फसलों की खरीद की बात भी मुख्यमंत्री manohar lal ने अपने इस बजट भाषण में की है। कृषि के लिए 5,988 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। सबसे ज्यादा शिक्षा को दिया गया है, 20,250 करोड़ रुपए से ज्यादा शिक्षा क्षेत्र के लिए आवंटित किए गए हैं। तो वहीं स्वास्थ्य और चिकित्सा की अगर बात करें तो मेडिकल और हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 8,925 करोड़ से ज्यादा का खर्च रखा गया है। महिला और बाल विकास के लिए 2,017 करोड़ से ज्यादा रुपए आवंटित किए गए हैं। और किस विभाग को कितना पैसा, कितना रुपया आवंटित किया गया है, इस पर भी एक नजर डाल लेते हैं। देखिए आप, 1,77,255 करोड़ रुपए का यह बजट पेश किया गया है।
कृषि के लिए सबसे पहले 5,988 करोड़ रुपए इसमें आवंटित किए गए हैं। इसके अलावा शिक्षा क्षेत्र की बात करें, सबसे ज्यादा रकम 20,250 करोड़ से ज्यादा रुपए आवंटित किए गए हैं शिक्षा के लिए। सहकारिता विभाग के लिए 1,537 करोड़ रुपए का बजट रखा गया है, आवंटित किए गए हैं। पर्यावरण और वन्य क्षेत्र की अगर बात करें तो यहां पर 530 करोड़ रुपए से ज्यादा का प्रावधान रखा गया है। आवास क्षेत्र के लिए 383 करोड़ 11 लाख रुपए जो हैं वो इसमें दिए गए हैं। तो वहीं सामाजिक सशक्तिकरण के लिए 10,229 करोड़ रुपए का बजट इस बार प्रस्तावित किया गया है। स्वास्थ्य और चिकित्सा शिक्षा जो है इन क्षेत्रों के लिए 8,925 करोड़ रुपए से ज्यादा का बजट रखा गया। महिला बाल विकास के लिए 2,017 करोड़ से ज्यादा रुपए आवंटित किए गए हैं। तो वहीं कौशल विकास और रोजगार क्षेत्र के लिए 1,671 करोड़ रुपए से ज्यादा रखे गए। श्रम क्षेत्र के लिए 221 करोड़ रुपए से ज्यादा का प्रावधान इसमें रखा गया है। सिंचाई और जल संसाधन की बात करी जाए, अगर इरिगेशन की बात की जाए तो 6,136 करोड़ रुपए से ज्यादा इसमें रखे गए। बिजली और नवीकरणीय ऊर्जा यानी कि जो कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी है उसके लिए 7,203 करोड़ रुपए रखे गए हैं। सैनिक और अर्धसैनिक क्षेत्रों के लिए 136 करोड़ रुपए से ज्यादा का बजट आवंटित किया गया है। उद्योग क्षेत्र की बात करें, अगर इंडस्ट्रीज की बात करें, 598 करोड़ रुपए से ज्यादा का बजट इसमें प्रस्तावित है। सड़क और रेल अवसंरचना की अगर बात करें तो 4,752 करोड़ रुपए से ज्यादा का बजट इसमें रखा गया है। ट्रांसपोर्टेशन के लिए 2,821 करोड़ रुपए से ज्यादा का बजट आवंटित है। नागरिक उड्डयन के लिए, सिविल एविएशन के लिए 886 करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया है। पर्यटन, पुरातत्व, कला और संस्कृति के लिए यह रकम है 310 करोड़ रुपए से ज्यादा। शासन और लोक प्रशासन के लिए 20,139.53 करोड़ रुपए का बजट इसमें आवंटित किया गया है। सूचना प्रौद्योगिकी, अगर IT की बात करें तो यह राशि है 109 करोड़ रुपए से ज्यादा। सूचना और जनसंपर्क की अगर बात करें तो ये 348.41 करोड़ रुपए का बजट है जो इसमें आवंटित किया गया है। तो वहीं पुलिस और न्याय प्रशासन के लिए 8,191.16 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। तो वहीं ग्रामीण क्षेत्र के लिए 6,826 करोड़ रुपए से ज्यादा बजट आवंटित किया गया है। शहरी क्षेत्र के लिए 8,085.73 करोड़ रुपए ये राशि है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर सीएम manohar lal ने बजट में हरियाणा की महिलाओं को खास सौगात दी है। बजट में महिलाओं के लिए कौन कौन से बड़े ऐलान किए गए हैं ये भी आपको बताते हैं। देखिए आप, सीएम ने सुषमा स्वराज पुरस्कार की घोषणा की है।
इसमें महिला खिलाड़ी जो हैं उन्हें 5 लाख रुपए का नकद इनाम देना शामिल है। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय खेलों में ये होगा और हरियाणा मातृशक्ति उद्यमिता जो है इसको भी बढ़ावा देने की बात की गई है। सालाना 5 लाख से कम आय वाली महिलाओं को मदद देने की बात की गई है। कामकाजी महिलाओं के लिए आवास योजना रखी गई है। फरीदाबाद, गुरुग्राम, पंचकुला में मकान ऐसे बनाए गए हैं। 3 महिला आश्रम के निर्माण की संभावना भी तलाशी जाएगी, ये बात भी कही गई है। भिवानी के कुंडल, छप्पर, सोनीपत के गन्नौर में नया मेडिकल कॉलेज महिलाओं के लिए खोलने की बात कही गई है। तो अगर महिला दिवस के उपलक्ष्य में देखें तो मुख्यमंत्री ने ये घोषणाएं जो हैं वो भी महिलाओं के लिए की है। मुख्यमंत्री manohar lal ने बजट में स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए 8,926 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं, जो कि पिछले साल के मुकाबले करीब 22% ज्यादा है। यहां के आंकड़े क्या कुछ कहते हैं, एक नजर इस पर भी डाल लेते हैं। स्वास्थ्य चिकित्सा के लिए 8,925.52 करोड़ रुपए, उपमंडलीय अस्पतालों में 100 ऑक्सीजन बेड्स लगाए जाएंगे। वार्षिक आय 1.80 लाख रुपए तक वाले लोगों को भी अधिक लाभ देने की बात की गई है। आयुष्मान भारत योजना का लाभ देने की बातें भी इसमें कही गई हैं। 75% राशि का भुगतान 15 दिनों में होगा। पोस्ट ग्रेजुएट की 40% सीटें आरक्षित रखने की बात की गई है इसमें। जिला नागरिक अस्पताल में 8% बेड वरिष्ठ नागरिकों के लिए आरक्षित रखे जाएंगे। हर खंड में टीबी के लिए जांच की जाएगी। मॉलिक्यूलर टेस्ट की बात इसमें कही है। गरीबों को उत्तम स्वास्थ्य देखभाल देने की बात की गई है। पीजीआईएमएस रोहतक में किडनी ट्रांसप्लांट की सुविधा भी उपलब्ध कराई जाएगी। कैथल, सिरसा, यमुनानगर में नए मेडिकल कॉलेज जो हैं उन्हें भी मंजूरी दी गई है। इसके अलावा पलवल, चरखी दादरी, पंचकुला में मेडिकल कॉलेज खोलने की घोषणा हुई है और नए नर्सिंग कॉलेज खोलने का फैसला भी किया गया है। एलोपैथी और आयुष को लेकर नए रिसर्च सेंटर खोले जाने की बात भी कही है। अब आपको परिवहन, कृषि और आवासीय क्षेत्र को बजट में क्या कुछ मिला है इसकी जानकारियां देते हैं। देखिए आप, कृषि के लिए 5,988 करोड़ से ज्यादा का बजट आवंटित किया गया है। एमएसपी पर 14 फसलों की खरीद जो है वो जारी रहने की बात कही है। फसल नष्ट होने पर मुआवजे के रूप में 561 करोड़ रुपए दिए गए हैं। HSAMB के लिए 200 करोड़ का अनुदान दिया गया है। फसल समूह विकास कार्यक्रम के तहत 100 पैक हाउस की स्थापना की गई है। किसानों के मार्गदर्शन के लिए प्रगतिशील किसान कृषि दर्शन कार्यक्रम लॉन्च किया गया है। 1 लाख अंत्योदय परिवारों को डेयरी उद्योग के लिए वित्तीय सहायता दी गई है। मत्स्य पालकों को भी किसान क्रेडिट कार्ड की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। अब आवास का देखिए, सरकार ने 383 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। 20,000 किफायती आवास तैयार किए जाएंगे प्रदेश में। सालाना 1,80,000 से कम आय वाले लोगों को जरूरत के आधार पर इन्हें बांटा जाएगा। आवास को लेकर ये घोषणाएं हैं, ये की गई हैं इस बजट के अंदर।
अब बात पर्यावरण की कर लेते हैं। 530 करोड़ रुपए से ज्यादा का बजट रखा गया है। हर जिले में हॉटस्पॉट को ग्रीन स्पॉट बनाए जाने की बात कही है। इको टूरिज्म को बढ़ावा देने की बात की गई है। 100 वायु गुणवत्ता निगरानी केंद्र स्थापित किए जाएंगे, एयर क्वालिटी इंडेक्स सेंटर। पर्यावरण संरक्षण के लिए क्षेत्र में दर्शन लाल जैन पुरस्कार दिया जाएगा लोगों को। अगर सामाजिक न्याय की बात करें, सोशल जस्टिस की बात करें तो उसमें क्या क्या है यह भी आप देखिए। 10,230 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं इस विभाग को। अंबाला में मानसिक रूप से दिव्यांगों के लिए आजीवन देखभाल गृह खोला जाएगा। 21,000 HIV AIDS पीड़ितों को हर महीने 2,250 रुपए दिए जाने की बात कही गई है। अब परिवहन की बात कर लेते हैं। ट्रांसपोर्टेशन को क्या कुछ मिला वो भी आंकड़े आपको बताते हैं। रोडवेज के बेड़े में 2000 साधारण बसों का बेड़ा जोड़ा जाएगा। 1000 बसें हरियाणा रोडवेज इसमें से खरीदेंगी। 50 लग्जरी होंगी और मिनी बसें भी इसमें शामिल हैं जो कि प्रदेश सरकार खरीदेगी। मैक्सी कैब पॉलिसी भी हरियाणा सरकार बनाने जा रही है। इलेक्ट्रिक टिकटिंग सिस्टम रोडवेज बसों में शुरू करने की बात है। रियल टाइम मॉनिटरिंग इसकी की जाएगी। रोडवेज के बेड़े में 2000 साधारण बसों को जोड़ा जाने की बात कही गई।